प्रभास की सेल एर दोस्तों सुबह सुबह ये टीजर देखने के बाद मतलब जिस तरीके से ये टीजर था ब्रिलियंट मज़ा आ गया मैं सीरिसली बोल रहा हूँ जितने भी ये जो हेटर से जिन्होंने आधी पूरुष को लेके देखो आधी पूरुष फ्लॉप हो गई मै भी मानता हूँ पर जिस तरीके से थेटरिकल फ्लॉप थी वो नो डाउट और उसका टैग भी फ्लॉप कही आया है पर जिस तरीके से ये मुवी में कमबैक होगा ना क्योंकि जो टीजर वो इतना प्रॉमिसिंग है मैंने नहीं सोचा था भाई और टीजर जिस तरीके से बन बात करनी पड़ेगी लेकिन जो excitement level है ना इसका एक big review लाऊंगा मैं don't worry उसमें हम पूरा detail बात करेंगे और प्रवास के career की भाई सबसे बड़ी film यहीं होगी नहीं बहु बली वगरा के नहीं बात करूंगा मैं यहीं हो सकती है जिस तरीके से वो connection देखने को मिलेगा ना भ ब्रिलियंट यार मतलब जिस तरीके से मुझे ना मैं एक बात जरूर यहां पर कहूंगा लेकिन मुझे ना थोड़ा से डर था कि कई यार साहो जैसा ना निकले मतलब एक अलग टाइप का ही थोड़ा निकले भाई यह एकदम high level है it's like कि मतलब मुझे नहीं बतना आप मतलब ठीक है टीजर आया लेकिन ट्रेलर में भी कुछ चीजे ऐसे रिवील होगी और जितना इजी लग रहा है ना उतना इजी नहीं है जो हम बोल रहे थे कि भाई नहीं मुझे मैं मेरा पर्सनल एक्सपिरियंस दू ना मुझे नहीं लग रहा था कि भाई यह मुझे उतन वो कहते ना भाज आएगा मतलब थोड़ा सा डर था पर अब डर ही नहीं रहा यार मजा आ गया प्रभास डार्लिंग प्रभास इसके फैंस इस मुवी का टीजर जब देखेंगे टीजर छोड़ो यार ट्रेलर जब आएगा और जब यह मुवी आईगी भाई यह मुवी क्य यहां रेकॉर्ड बनाएगी ना आप सोच भी नहीं सकते हो सच में मुझे मैं एक्सपेक्टेशन से ज्यादा हो गया भाई मेरे लिए तो यह मतलब मैंने सच में नहीं सोचा था हां कुछ जो मुवी थी ना पीछली प्रभास की वो सच में डिसपॉंटिंग थी इसलिए व मैं I don't care about others के उनको कैसा लगा टीजर मैं मेरा point of view बूलो ना ब्लॉक बॉस्टर है भाई गैरेंटी ब्लॉक ब्लॉक बॉस्टर वर्डिक पकड़ लो बस ट्रेलर का वक्त अब इंतजार है आपको कैसा लगा जरूर बताई है टीजर